नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि X Photokit application को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि X Photokit application क्या है और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आपको X Photokit application को डाउनलोड करना है। तो गई जहां पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर आप इस एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो गई जहां पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अबाउट this app के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको X Photokit application के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के डाउनलोडिंग देखना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको टेन लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। और इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको सिक्सटी रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहाँ पर मैं आपको बता दूं कि X Photokit application क्या है, तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक फ़ोटो एडिटर एप्लीकेशन है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप अपने फ़ोटो को एडिट कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कलरफुल कई सारे फिल्टर देखने को मिल जाएंगे। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कॉलेज फोटो को भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर मैं आपको बता दूं कि X Photokit application को कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गई जहाँ पर आपको X Photokit application को ओपन करना है। X Photokit application को ओपन करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको अलग अलग कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहां पर आपको my art work का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एडिटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टेम्पलेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कॉलेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फ्री स्टाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और भी यहाँ पर आपको अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं X Photokit application में फ़ोटो को एडिट करके आपको दिखा देता हूँ। तो गई यहाँ पर मैं एडिटर के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। एडिटर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने फ़ोन की गैलरी ओपन हो चुकी है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप जिस भी फोटो को एडिट करना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इस फोटो को सिलेक्ट करता हूँ। इस फोटो को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो ऐड हो चुका है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस फोटो को एडिट करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको क्रॉप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एडजस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फ्रेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रेडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, स्टिकर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ब्लर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और भी यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको क्रॉप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्रॉप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फोटो को क्रॉप करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप फोटो को क्रॉप कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको टिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फिल्टर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग फिल्टर देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस भी फिल्टर को ऐड करना चाहते हैं उस फिल्टर को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे फिल्टर देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस फिल्टर को ऐड किया। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको टिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको एडजस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एडजस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फोटो को एडजस्ट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप फोटो को एडजस्ट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको विग्नेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर मैंने फोटो को एडजस्ट कर लिया। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको टिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इफेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप जिस भी इफेक्ट को यूज़ करना चाहते हैं उस इफेक्ट को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फ्रेम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे फ्रेम देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी फ्रेम को यूज़ करना चाहते हैं उस फ्रेम को यूज़ कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पर आपको कलर भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी कलर को यूज़ करना चाहते हैं उस कलर को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको टिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रेडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप टेक्स्ट को ऐड करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप टेक्स्ट को भी ऐड कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जो भी टाइप करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको टिक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको स्टिकर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। स्टिकर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फोटो में स्टिकर को ऐड करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ से आप स्टिकर को ऐड कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग स्टिकर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी स्टिकर को ऐड करना चाहते हैं उस स्टिकर को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ड्रॉ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप ड्रॉ करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप ड्रॉ कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको ब्लर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप फोटो को ब्लर करना चाहते हैं तो ब्लर कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको और भी कई सारे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप ईजी तरीके से फोटो को एडिट कर सकते हैं। फोटो को एडिट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप फोटो को गैलरी में सेव करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको सेव के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
सेव के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेव के ऑप्शन पर क्लिक करना है और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो गैलरी में सेव हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है। ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ऐड को कट कर लिया। ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो गैलरी में सेव हो चुका है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से X Photokit application में फोटो को एडिट कर सकते हैं। फोटो को एडिट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फोटो को शेयर करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी ऑप्शन के माध्यम से फोटो को शेयर करना चाहते हैं उस ऑप्शन के माध्यम से फोटो को शेयर कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से X Photokit application में फोटो को एडिट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से फोटो को एडिट कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।